हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपनी टू मिनट सीरीज में Geography का नेक्स्ट पोर्शन देखने जा रहे हैं, Diurnal रेंज और एनुअल रेंज। पहले देखते हैं Diurnal रेंज क्या होती है। Diurnal टेम्परेचर वेरिएशन जो एक सेम डे के अंदर हाईएस्ट और लोएस्ट टेम्परेचर के बीच में डिफरेंस होता है उसको हम Diurnal टेम्परेचर वेरिएशन कहते हैं। Diurnal जो है वो सेम डे से रिलेटेड है। वहीं दूसरी तरफ एनुअल रेंज जो है वो पूरे ईयर एनुअली जो हॉटेस्ट और कोल्डेस्ट मंथ्स होते हैं उनके बीच के डिफरेंस को कहते हैं। अब इससे रिलेटेड हम पूरे अर्थ पे देखते हैं कि जोन्स में सबसे ज़्यादा Diurnal रेंज और एनुअल रेंज कहाँ देखी जाती है। तो इस टेबल को अच्छे से देख लो एंड इमीडिएटली याद कर लो, जिससे आपकी प्रीलिम्स में गलती होने की कोई चांसेस ना रहें। तो इक्वेटोरियल टॉरिड जोन में सबसे ज़्यादा काफ़ी क्लाउड्स प्रेजेंट है और ओशियानिक रीजन है, इसलिए यहाँ पे Diurnal रेंज छोटी होती है। जबकि सब ट्रॉपिकल टॉरिड जोन में जो हमारा क्लाउड्स हैं वो बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं है, बल्कि डेजर्ट्स प्रेजेंट है। इस पे मेंस में क्वेश्चन भी आया हुआ है। एंड यहाँ पे जो Diurnal रेंज है वो बहुत ज़्यादा होती है और हाईएस्ट Diurnal रेंज हमारी जो है वो सब ट्रॉपिकल टॉरिड जोन में पाई जाती है एंड ना कि इक्वेटोरियल टॉरिड जोन में, जो एक कंफ्यूजन पैदा कर सकती है। दूसरी तरफ जो हाईएस्ट टेम्परेचर है वो भी हमारा सब ट्रॉपिकल टॉरिड जोन का अर्थ पे पाया जाता है, ठीक है। एंड टेम्परेट जोन की अगर हम रीजंस की बात करें तो रीजंस जो हैं वो रेगुलर एयर फ्रंट्स हमारे बनते हैं, इससे हमारे क्लाउड्स क्रिएट होते हैं और क्लाउड्स क्रिएट होने की वजह से जो इंसोलेशन आई है वो पूरी की पूरी बाहर नहीं जा पाती, रिफ्लेक्ट नहीं हो पाती और Diurnal रेंज हमारी दिन में स्मॉल रहती है, छोटी रहती है। फ्रिजिड जोन जो हमारे पोलर रीजन है वहाँ पे स्काईज क्लाउडलेस है बट जो नाइट्स है वो कोल्ड है, इसलिए वहाँ पे भी Diurnal रेंज तो लार्ज है बट इससे ज़्यादा लार्ज नहीं है। तो हाईएस्ट Diurnal रेंज, ये आप रिमार्क याद कर लीजिए कि हाईएस्ट Diurnal रेंज जो है वो है सब ट्रॉपिकल टॉरिड जोन में पाई जाती है। सिमिलरली अब हम एनुअल रेंज पे आते हैं। एनुअल रेंज जो है हमारी वो इक्वेटोरियल टॉरिड जोन में बहुत छोटी है क्योंकि सन्स जो है वो सन रेज जो है वो वर्टिकली फॉल होती है। एंड जो हमारे सब ट्रॉपिकल टॉरिड जोन में यहाँ पे एनुअल रेंज लार्ज है बट इतनी लार्ज नहीं है। जबकि टेम्परेट जोन में बहुत इंपॉर्टेंट है, टेम्परेट जोन में जो विंटर्स में है वो रेज जो है लार्ज एंगल्स पे फॉर्म होती है और यहाँ पे लार्जेस्ट एनुअल रेंज पाई जाती है। तो अगर हमें याद करना हो तो हाईएस्ट Diurnal रेंज जो है वो हमारे टू पे एंड लार्जेस्ट एनुअल रेंज जो हमारे थ्री पे। दो पॉइंट्स और हैं इसमें, जो ट्रॉपिक्स हैं वो मैक्सिमम इंसोलेशन रिसीव करते हैं even more than equator, and polar regions का हमें पता है they receive the least insolation. इस टॉपिक के लिए इतना ही, थैंक यू।